पर्फियूम से ठंड क्यों लगती है और सांड को लाल रंग देखकर गुसा क्यों आता है? ऐसे ही कुछ इंटरेश्टिंग फैक्ट्स के अंसर जानने के लिए हमारे वीडियो के अंट तक बने देए पर क्या आपको पता है कि रसिया प्लैनेट प्लूटो से भी जादा बड़ा है जिसकी एरिया सिर्फ 16.6 मिलियन स्कूर किलूमेटर है पैक्ट नमर 9 क्या आपके उंगली पर भी कभी कांटे गुस कर फसे है? अगर हाँ तो उस कांटे को निकलने का एक आसान तरीका है जिस जगह पर काटा फसा है, वहाँ पर बेकिंग सोडा का पेश्ट और पाने डाल कर कुछ मिनट तक वेट कीजे और उस काटे को स्किन से निकलने तक वेट कीजे Fact No.8, क्या आपको पता है कि Everything Men Know About A Woman नाम की एक बुक है जहां 120 pages पूरी खाली है Fact No.7, क्या आपको पता है कि 1940 से 1960 तक डॉक्टर्स प्रेगनेंसी टेस्ट के लिए African Cleven Frog को यूस किया करते थी वो व्यूमेन के यूरिन को Frog में इंजेक्ट किया करते थी अगर Frog अंडा देती तो इसका मतलब वूमेन प्रेगनेंट है Fact No.6, क्या आप ये जानते हैं कि दुनिया की सबसे strongest beer साप की जहर है जिसकी पास 67.5% alcohol होती है Fact No.5, क्या आप एक्जाम में पड़ी हुई चीजें नहीं बूलना चाहतें तो रात को पढ़ने के तुरंद बाद सोजाईए जो आपने अच्छे से पढ़ा हुआ है वो आपको बिल्कुल याद रहेगा Fact No.4, क्या आपको पता है कि अगर आप UK की रिच फैमली के लिए ट्रेवल करके फोटो क्लिक करते हैं तो आपको वो फैमली 72 लेक रोपीस पे करेगी Fact No.3, दुनिया का सबसे स्टॉंगेस्ट पता जिसका नाम विक्टोरिया वाटर लिली है जो एक हुमेन को भी अपने उपर होल्ड कर सकता है Fact No.2, सांड को लाल रंग देखकर गुसा क्यों आता है सांड लाल रंग देखकर भड़क जाता है ये बहुत बड़ा जूट है असल में सांड लाल रंग देखी नहीं पाता सांड भी बाकी जानवरों की तरह कलर ब्लाइंड होता है यानि कि लाल और हरे रंग को देख नहीं पाता सांड को लाल रंग देखकर गुसा नहीं आता है बलकि सांड को गुसा आता है उस हिलते हुए कपड़े को देखकर जिस तरह से सांड के सामने लगातार उस कपड़े को हिलाया जाता है उससे सांड को गुसा आने लगता है जिससे वो आग बबुला हो जाता है और किसी पर भी अमला करने लगता है पर्फियम से ठंड क्यों लगती है अगर आप पर्फियम के शौकिन है तो आपने एक चीज़ जरूर नोटिस किया होगा कि जब आप पर्फियम को अपने बॉड़ी पर या अपने हाथों पर लगाते हैं तो आपके बॉड़ी ठंडी हो जाती है इसके पीछे एक साइंटिफिक रीजन है हमारी बॉड़ी थोड़ी बहुत गरम होती है अगर आप अपने हाथ को टच करोगे तो आपको पता चलेगा कि हमारी बॉड़ी गरम है तो पर्फियम को ऐसे तयार किया जाता है कि हीट को अपने अंदर लेकर अपनी महक छोड़ता है मतलब हीट को अपने अंदर लेकर वो महकता है जब वो हीट को सोग लेगा तो आपके बॉड़ी का वो पार्ट और भी धंडा हो जाएगा जिसके वज़े से आपको पर्फियम धंडा लगता है बिल्कुल ऐसा पेट्रोल के साथ भी होता है अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजे और वीडियो को यहां तक देखा है तो ज़रूर पसंद आया होगा और ऐसी इंट्रेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में